छोटी छोटी मगर काम की बातें। पानी कम पीने से होठ काले होते हैं। जो रोज़ाना सुबह के वक्त एक टमाटर खाता है, उसके बाल कभी सफ़ेद नहीं होते। मसूर की दाल का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें, ये पेट की बीमारियों से निजात दिलाती है। लस्सी ज़्यादा पीने से जोड़ों के दर्द का मसला होता है। पानी में हरी इलायची उबाल कर पीने से बुखार उतर जाता है। हफ़्ते में एक बार बदन पर तेल की मालिश ज़रूर करें, उससे बदन में चुस्ती आएगी। हुई जगह पर अंडे की सफ़ेदी लगा देने से छाले नहीं पड़ते। सरसों का साग खाओ, खून की कमी नहीं होगी। जिस घर में औरत को दुख मिलते हैं, वह घर जल्दी बर्बाद हो जाता है। मोटी औरतों को ये चीज़ें रोज़ाना खानी चाहिए। दुबली पतली हो सकती हैं। नींबू, अजवाइन और सूखे मेवे। शुगर के मरीजों के लिए ईश्वर का अनमोल तोहफा है खीरा। खीरा ज़रूर खाएँ। जिनके सर में दर्द रहता है, वे पालक का सेवन न करें। रोज़ाना सोने से पहले अखरोट खा लेने से दिल को ताकत मिलती है। कुछ पढ़ने या याद करने से पहले जीरा खा लो, पढ़ा हुआ याद हो जाता है। दूध में खजूर डालकर पीने से कद में बढ़ोतरी होती है। सूरज की तरफ़ मुँह करके बैठने से बहुत सारी बीमारी जाती है। रोटियों के डिब्बे में लौंग रख देने से रोटियाँ मुलायम बनी रहती हैं। नहाने से पहले नमक चख लो, खारिश कभी नहीं होती। पैदल चलने से पहले थोड़ा गुनगुना पानी पीने से कमज़ोरी नहीं आती। रोज़ाना कच्चे अदरक के सेवन से आप जवान नज़र आते हो। दिमाग को तेज़ करना चाहते हो तो बासी मुँह रात में भीगे हुए बादाम खाओ। चावल खाने के बाद ऊपर से पानी पीने से पेट फूलने की समस्या होती है। हंसना दिमाग में तनाव को कम करता है। हंसना इंसान को कई बीमारियों से बचाता है। शाम के वक्त कंघा मत करो, इससे इंसान का दिल कमज़ोर होता है। बकरी का दूध पी लेने से शरीर में कभी थकावट महसूस नहीं होती। रात में मीठा खाकर सोने से मोटापा और नींद में खलल पैदा होता है। टमाटर को काटें और उसमें चुटकी भर चीनी और थोड़ा सा शहद डाल दें और इसे चेहरे पर लगाएँ। चेहरे की झाइयाँ गायब हो जाएँगी। नीम का गर्म पानी पिया करो, दिल के वॉल्व कभी बंद नहीं होंगे। रोज़ाना किशमिश खाने से खांसी नहीं आती है। मिट्टी के बर्तन में पानी पीने से मोटापा बहुत जल्दी कम हो जाता है। जीरा खा लेने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। अगर आपको बांझपन की बीमारी हो तो दलिया का सेवन करें। अखरोट का तेल सर में लगाने से सर की जुएँ मर जाती हैं। खाना खाने से पहले एक खीरा ज़रूर खाएँ। दही के साथ गर्म चीज़ या गर्म रोटी न खाएँ। बहुत ज़्यादा छींक आती हो तो धनिया सूंघने से रुक जाती है। अगर आपको नींद बहुत ज़्यादा आती हो तो दूध में इलायची डालकर पिया करो।
दूध का झाग होठों पर लगाने से होठ नहीं फटते हैं। मासिक धर्म के दर्द से छुटकारा पाने के लिए ठंडे पानी में दो तीन नींबू निचोड़ कर पिएँ। तेज सिर दर्द से छुटकारा पाने के लिए सेब को छिलकर बारीक काटें, उसमें थोड़ा सा नमक मिलाकर सुबह खाली पेट खाएँ। शरीर कहीं पर जल गया हो, तेज धूप से त्वचा झुलस गई हो, त्वचा पर झुर्रियाँ हो या कोई त्वचा रोग हो तो कच्चे आलू का रस निकालकर लगाने से फ़ायदा होता है। मक्खन में थोड़ा सा केसर मिलाकर रोज़ाना लगाने से काले होठ भी गुलाबी होने लगते हैं। मुंह की बदबू से परेशान हो तो दालचीनी का टुकड़ा मुंह में रखें, मुंह की बदबू तुरंत दूर हो जाती है। बहती नाक से परेशान हो तो यूकेलिप्टस का तेल रुमाल में डालकर सूंघ लें, आराम मिलेगा। कुछ दिनों तक नहाने से पहले रोज़ाना सर में प्याज का पेस्ट लगाएं, बाल काले होने लगेंगे। चाय पत्ती के उबले पानी से बाल धोएं, इससे बाल कम गिरते हैं। बैंगन के भरते में शहद मिलाकर खाने से अरिद्रा रोग का नाश होता है। ऐसा शाम को भोजन में भरता बनाते समय करें। आलू का छिलका आपकी त्वचा पर ब्लीच की तरह काम करता है। इसे लगाने से आपकी काली पड़ी त्वचा का रंग सुधरता है। इसलिए आज के बाद आलू के छिलके को फेंके नहीं, बल्कि उसका इस्तेमाल करें। पैर के तलवे में जलन होने पर बड़े बड़े लौकी के टुकड़े काटकर उस पर घिसें। एक गिलास ठंडे पानी में एक दो चम्मच शहद घोलकर पीने से शरीर में चुस्ती फुर्ती आती है। अपच होने पर पालक की सब्जी खाएं, टमाटर का रस पिएं। जो लोग दुबलेपन के शिकार हैं उन्हें भोजन के साथ दो या तीन चम्मच शहद खाना चाहिए। रात को सोते समय ठंडे फीके दूध में शहद घोलकर पीना चाहिए। कब्ज ना हो इसलिए दोनों समय खाना खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ खा लें। नींबू काटकर उस पर खाने का कत्था लेप कर रात को छत पर रख दें। सुबह सुबह इसे चूसें, बवासीर में लाभ होगा। एक कप पानी में सात से आठ खजूर को भिगो दें। सुबह खाली पेट खजूर खाएं। जिस पानी में खजूर भिगोए थे वो पानी भी पी लें। ऐसा करने से घुटनों की मांसपेशियां मजबूत होती हैं और घुटनों के दर्द में लाभ मिलता है। गाजर के जूस में शहद और नमक डालकर पीने से आंखों की कम हुई रोशनी लौट आती है। रात में नींद ना आती हो तो मलाई में गुड़ मिलाकर खाएं और पानी पी लें। थोड़ी देर में नींद आ जाएगी। नींबू के पत्तों का रस निकालकर नाक में सूंघें। जिस व्यक्ति को सिरदर्द या माइग्रेन की समस्या बनी रहती है उसे शीघ्र आराम मिलता है। थोड़ा सा शहद एक गिलास चुकंदर के रस में मिलाकर पीने से शरीर को अधिक मात्रा में आयरन मिलता है, जिससे शरीर में खून बनता है और खून की कमी पूरी होती है। दूध के साथ खजूर खाने से भूलने की बीमारी खत्म होती है।
खाना खाने से पहले कोई फल खा लेने से शरीर में कमज़ोरी नहीं आती। हंसना दिमाग के तनाव को कम करता है। हंसना इंसान को कई बीमारियों से बचाता है। और जो महिलाएँ अपनी पीठ सीधी रखकर बैठती हैं, उन्हें कभी भी कमर का दर्द नहीं होता और ना ही रीढ़ की हड्डी टेढ़ी होती है। बाथरूम के अंदर बोलने से बहरेपन की बीमारी हो जाती है। आयुर्वेद के मुताबिक एक गिलास गर्म दूध में एक चम्मच गाय का घी और मिश्री मिलाकर पीने से मानसिक और दिमागी कमज़ोरी दूर हो जाती है। अगर आपकी आंखों के नीचे डार्क सर्कल है तो आलू के पतले पतले स्लाइस काट कर फ्रिज में रख दें। उसके बाद आंखों पर 20 मिनट के लिए लगा लें। डार्क सर्कल ठीक हो जाएंगे। किडनी एक ऐसा अंग है जिस पर पूरे शरीर की सेहत टिकी हुई है। किडनी में कोई प्रॉब्लम होने पर हमें नारियल पानी पीना चाहिए। नारियल पानी किडनी के लिए एक रामबाण उपाय होता है। पत्ता गोभी में दूध के बराबर कैल्शियम पाया जाता है, जो आपकी हड्डियों को मजबूत बनाता है। इस कारण जिन लोगों को दूध पीना पसंद नहीं है, उनके लिए यह एक बेहतरीन विकल्प है। इसलिए पत्ता गोभी का इस्तेमाल करना चाहिए। इससे उनके शरीर में कैल्शियम की कमी नहीं होगी। अजवाइन और काला नमक को बराबर मात्रा में मिलाकर गर्म पानी से लेने पर पेट की गैस में राहत मिलती है। सफ़ेद प्याज को बालों में लगाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। छोटे बच्चों को रोज़ाना एक केला खिलाया करें। बच्चों की हड्डियां मजबूत होती हैं। रोटी खाने के बाद आम खाने से सीने की जलन खत्म हो जाती है। घर से बाहर निकलते वक्त दही और चीनी खाने से शरीर को अच्छी मात्रा में ग्लूकोज मिलता है, जिससे शरीर को तुरंत एनर्जी मिलती है। हाथ पैर सुन्न होने की समस्या हो तो एक चम्मच शहद और आधे नींबू का रस एक गिलास पानी में मिलाकर कम से कम 40 दिन तक पिएं। इससे हाथ पैर सुन्न होने बंद हो जाएंगे। किडनी स्टोन से दूर रहने के लिए नियमित रूप से तरबूज का सेवन करें। छोटी छोटी लेकिन काम की बातें। रोज़ाना खाने के साथ खीरा खाएं, ये बहुत सी बीमारियों से बचाता है। यदि आप एल्यूमिनियम के बर्तन में खाना बनाते हैं तो कभी खाना बनाते समय उसमें नींबू का रस न डालें। जिन लोगों में खून की कमी होती है उन्हें बैंगन नहीं खाना चाहिए। आज की वीडियो अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और ऐसे ही यूज़फुल टिप्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।